देश में इन दिनों खाद को लिकर किसान चिंतित नजर आ रहे हैं, वह बात भिंड की करें तो भिंड में भी खाद के लिए किसान लगातार प्रेशन होता नजर आ रहा है। इतना ही ने खाद लेने गई महलाओं को भी कई घंटों लाइन में खड़ा होना पड़ रहा है। कई किसानों का कहना है कि उन्हें खाद लेने के लिए दो से तीन घंटे इंतियार करना पड़ता है तब जाकर मुश्किल से पांस बोरी खाद मिलता रहा है। जिससे उनका अलेक्टर शतीश कुमार एस ने कहा कि टोकन सिस्टम चालू होने के बाद निश्चित ही खाद की समस्चा से किसानों को निजात मिलेगी। कि टोकन के इश्यू है मतलब टोकन के अलावा भी कुछ लोग मतलब आ जाते हैं तो इसलिए आमने दो विवस्ता किया है आपने देखा होगा कि पहले पुराना मंडी में पुरा टोकन वितरन भी वहीं हुआ रहा था और जो रसीर काटना एवं काद वितरन उसको अलग-अलग कर लिया भी ये टोकन वाला यहां नया गला मंडी से टोकन वितरन करेंगा और रेगुलरली करते रहेंगे ताकि लोग को परिशान ना हो बलब रोज इतना लोग आ रहे हैं कि उनको टोकन वितरन हो गया है कोई न